सो गाइस कैसे आप सभी लोग, welcome back to my channel. So guys आज की वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि कैसे आप लोग 100% Complete missions यानी कि सेव्ड गेम्स जो होते हैं वो लोड कर सकते हैं अपने GTA 5 के अंदर। सो गाइस इस मेथड के लिए मैं आपको तीन Methods बताऊंगा। सो गाइस बगैर किसी टाइम को वेस्ट किए अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन गाइस शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि मैंने अभी रिसेंटली दो वीडियोस अपलोड की थी, एक Getting Over It के ऊपर और एक माइनक्राफ्ट के ऊपर। अगर आप लोग माइनक्राफ्ट या Getting Over It खेलना चाहते हैं तो मैंने फ्री गेम कैसे डाउनलोड करता है इसके ऊपर वीडियो बनाई है, तो जाके आप लोग वो वीडियो देख लेना। उस वीडियो को देखने के बाद आप अपने पीसी के अंदर फ्री में माइनक्राफ्ट और Getting Over It खेल सकते हैं। सो गाइस चलिए शुरू करते हैं। सो गाइस बात करते हैं सबसे पहले मेथड की। सबसे पहले मेथड के लिए आपको मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन की होगी, आप जाके उसको ओपन कर लेना। जैसे आप लोग ओपन करेंगे तो आपके पास ये फाइल खुल जाएगी गूगल ड्राइव के अंदर। आपने जाके बस इस फाइल को डाउनलोड कर लेना है। सो गाइस डाउनलोड करने के बाद आप लोग देख सकते हैं कि आपके पास कुछ इस तरह से फाइल डाउनलोड हो जाएगी जिसका नाम होगा GTA 5 complete dot rar. So guys सबसे पहले जाके आप इस पर राइट क्लिक करेंगे, ओपन विथ में जाएंगे और फिर विनरार की मदद से इसको ओपन कर लेंगे, फिर इसको एक्सट्रैक्ट कर लेंगे। सो गाइस आप लोग देख सकते हैं कि हम लोग ने इसको एक्सट्रैक्ट कर लिया है। अब हम इस फोल्डर को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद आप लोग देख सकते हैं कि हमारे पास तीन फाइल्स मौजूद है। आप लोगों ने कुछ नहीं करना, बस इन तीन फाइल्स को कॉपी करके पेस्ट करना पड़ेगा। तो सबसे पहला मेथड ये है कि आप लोगों ने सबसे पहले लोकल डिस्क सी को ओपन करना है। लोकल डिस्क सी जैसे आप ओपन करेंगे तो आपके पास कुछ फाइल्स दिखेंगी आपको, लेकिन हमारा काम इनसे नहीं है, हम लोगों ने जो हिडन फाइल्स होगी उनको इस्तेमाल करना पड़ेगा। सबसे पहले आप लोग क्या करेंगे, पहले आप जाएंगे व्यू के अंदर। व्यू में जाने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं हिडन आइटम्स का एक ऑप्शन गिवन है, आप इस पे आके टिक कर देंगे। जैसा आप लोग टिक करेंगे तो उसके बाद आपके पास जो हिडन फाइल्स होंगी वो ओपन हो जाएंगी और आपने इनमें से सर्च करना है प्रोग्राम डेटा को। आपने प्रोग्राम डेटा देख लिया, उसके बाद आप प्रोग्राम डेटा को ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद आप सर्च करेंगे सोशल क्लब। अगर आपको सोशल क्लब नहीं दिख रहा तो फिर आप रॉकस्टार गेम्स भी सर्च कर सकते हैं। मेरे पास इस वक्त रॉकस्टार गेम्स दिख रहा है तो मैं इसको ओपन कर लूंगा। फिर आप देख सकते हैं कि मेरे पास सोशल क्लब आ गया है। सो गाइस आप लोग देख सकते हो कि मैंने सोशल क्लब की जो फोल्डर है उसको ओपन कर लिया है, उसको एक तरफ कर लिया है और जो हमने फाइल्स को डाउनलोड किया था उसको हमने एक तरफ कर लिया है। आपने करना कुछ भी नहीं है, आपने बस यहाँ से इन फाइल्स को कॉपी करना है, कंट्रोल प्लस सी दबा के, और फिर यहाँ पे आके पेस्ट कर देना है और कुछ भी नहीं करना। उसके बाद जाके फिर आपने चेक करना है सोशल क्लब में फाइल्स को लोड करने के बाद कि आपका GTA 5 के अंदर तमाम 100% Complete गेम्स और मिशंस लोड हुए हैं कि नहीं। अगर लोड नहीं हुए यानी कि आपका जो मेथड वन है वो आपके लिए काम नहीं करेगा, फिर आप लोग मेथड टू अप्लाई करोगे। सो गाइस मेथड टू के लिए आप लोगों ने करना ये है कि सबसे पहले आप लोग चले जाओगे डॉक्यूमेंट्स के अंदर। जैसे आप डॉक्यूमेंट्स में जाओगे तो आपको यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे लिखा हुआ है रॉकस्टार गेम्स। आप लोग रॉकस्टार गेम्स पे क्लिक करोगे और उसके अंदर एंटर हो जाओगे। जैसे आप एंटर करोगे तो आप लोग देख सकते हो कि आपके पास डिफरेंट गेम्स के ऑप्शन अवेलेबल होंगे। हम लोग इस वक्त अभी सिर्फ GTA 5 की बात करने वाले हैं, तो हम लोग GTA 5 की जो फोल्डर है इसको ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद आपके पास मुख्तलिफ फाइल्स आएंगी, आपने प्रोफाइल्स के अंदर चले आना है। प्रोफाइल्स में जाने के बाद अपनी जो फोल्डर होगा उसके अंदर चले आना है और आपको मजीद फाइल्स इस तरह की दिख जाएंगी। फर्स्ट मेथड के अंदर भी आपको कुछ इस तरह की फाइल्स दिखनी चाहिए।
आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे एक फाइल गिवन है S G T A five thousand fifteen और एग्जैक्टली वही फाइल यहाँ पे भी मौजूद है S G T A five thousand fifteen, यानी कि यही वो डिजायर्ड मेथड है जो आप लोग के लिए वर्क करने वाला है। अगर आपको इस तरह की फाइल्स अवेलेबल नजर आ जाए अपने मेथड के अंदर तो समझ जाना कि यही मेथड आप लोग के लिए इस्तेमाल होने वाला है। सो गाइस, अब मैं कुछ भी नहीं करूंगा, मैं यहाँ से इन फाइल्स को कॉपी करूंगा, कंट्रोल पर सी दबा के और यहाँ पे जाके पेस्ट कर दूंगा। सो गाइस, अगर सेकंड मेथड यूज करने के बावजूद भी अगर आप लोग का गेम लोड नहीं हुआ हंड्रेड परसेंट, तो फिर आपने करना क्या है, आप लोगों ने थर्ड मेथड को यूज करना है। सो गाइस, अब हम लोग बात करने वाले हैं अपने थर्ड मेथड की। सो गाइस, थर्ड मेथड उन लोग के लिए है जिन लोगों ने पायरेटेड गेम की तरह GTA 5 को डाउनलोड किया है। सो गाइस, आप लोगों ने करना यह है कि सबसे पहले नीचे आके सर्च करना है और लिखना है रन। जैसे आप रन लिखेंगे तो आपके पास ये डायलॉग बॉक्स खुल जाएगा, लेकिन अगर आपके पास नहीं खुल रहा या आपके पास अगर सर्च का ऑप्शन नहीं आ रहा तो आप लोगों ने बस कुछ भी नहीं करना, अपने कीबोर्ड में जाके टाइप करना है विंडोज़ प्लस are. जब आप विंडोज़ प्लस आर क्लिक करेंगे तो आपके पास दोबारा से ये डायलॉग बॉक्स खुल जाएगा। तो यहाँ पे जाके आप देख सकते हैं कि मैंने लिखा हुआ है ऐप डेटा। आपने बिल्कुल इसी तरीके से ऐप डेटा लिखना है और जाके ओके पे क्लिक कर देना है। सो गाइस, आप लोग देख सकते हैं कि हमारा जो ऐप डेटा का फोल्डर है वो ओपन हो गया है। इसके अंदर हम लोग अब जाएंगे रोमिंग के अंदर। रोमिंग में जाने के बाद हमने एक फाइल को सर्च करना है जिसका नाम होगा गोल्डबर्ग। तो ये देख सकते हैं कि आप लोग यहाँ पे लिखा हुआ है Goldberg social club emu saves, यानी कि ये वो फोल्डर है कि जब भी आप पायरेटेड गेम्स को डाउनलोड करेंगे तो यहाँ पे जितनी भी फाइल्स होंगी वो इसमें आके सेव हो जाएंगी। मैंने पर्सनली देख सकते हैं कि आर डी आर टू यानी कि रेड डेड रिडेम्पशन टू पायरेटेड तरीके से डाउनलोड किया था, इस वजह से सिर्फ इसका फोल्डर अवेलेबल है। आपने GTA 5 download किया होगा तो आपके पास GTA 5 नाम से एक फोल्डर अवेलेबल होगा। आपने कुछ भी नहीं करना, आपने GTA 5 के अंदर चले आना है, दोबारा से फोल्डर के अंदर जाना है, फिर आपके पास सेव गेम्स की फाइल्स आ जाएंगी। उसके बाद आपने कुछ भी नहीं करना, आपने बस यहाँ से कॉपी करना है और यहाँ पे आके पेस्ट कर देना है और आपके GTA 5 के अंदर 100% Complete missions यानी कि सेव गेम्स लोड हो चुके होंगे। अब गाइस, मैं GTA 5 के अंदर जाके आप लोग को दिखाऊंगा कि हमारा जो 100% गेम्स है वो लोड हो चुके हैं। सो गाइस, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं कि हमारा GTA 5 ओपन हो चुका है। अब मैं आप लोग को सिखाऊंगा कि कैसे आप लोग चेक कर सकते हैं कि आपके GTA 5 के अंदर 100% Complete missions लोड हो चुके हैं कि नहीं। सो गाइस, सबसे पहले आप लोगों ने स्केप दबाना है। स्केप दबाने के बाद आप लोगों ने चले आना है गेम्स के अंदर। गेम्स में रिप्ले मिशंस का आपके पास ऑप्शन आ रहा होगा, आपने उस पर जाके एंटर दबाना है और एंटर दबाने के बाद आप लोग देख सकते हैं कि हमारे GTA 5 के अंदर टोटल 76 मिशंस होते हैं और 76 के 76 मिशंस हमारे पास लोड हो चुके हैं। सो गाइस, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। मैं हर दिन अपने चैनल पे फ्री गेम खेलने की वीडियोस और साथ में GTA 5 tutorial की वीडियोस अपने चैनल पे बनाता रहता हूँ, तो लाजमी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अगर आपको ये ट्यूटोरियल फॉलो करते वक्त कोई भी प्रॉब्लम फेस आता है तो आप लोग मेरे नीचे वीडियो की कमेंट कर सकते हो और मैं अपनी पूरी कोशिश करूंगा आपकी प्रॉब्लम को रिजॉल्व करने की। गाइस, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।